फर्स्ट क्वेश्चन है, करके सीखने विद्यार्थियों को हाथ से करके देखने के अनुभव और परावर्तक में संलग्न करके और कक्षा में सीखे गए सिद्धांतों और ज्ञान को वास्तविक जीवन की स्थितियों से जोड़ने की योग्यता की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो उसको हम बोलते हैं अनुभवजन्य अधिगम। इसमें जो बी ऑप्शन है अपना राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? अप्रैल 22 को। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन अपना राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उत्तरी रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर है? यानी कि खालिस्तान जो आपको यहाँ पे भरना है तो कहाँ पे है ये? इसका राइट आंसर हो जाएगा अम्बाला में। तो इसमें यहाँ पे जो है ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, वायुमंडल में निम्न में से किस परत में ओजोन होती है जो पृथ्वी की रक्षा करती है? तो कौन से में होती है? ये होती है समताप मंडल में। तो इसमें जो सी ऑप्शन है अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट, यानी कि समताप मंडल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, गिरिवर सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो ये जो है मुक्केबाजी से संबंधित है, तो इसमें डी ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यह संकेत दर्शाता है, तो ये संकेत आपने बिल्कुल देखा होगा, ये किस चीज़ को दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हॉर्न अनिवार्य है, यानी कि जो हॉर्न है वो आपको देना बिल्कुल जरूरी है, यानी कि हॉर्न बजाना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्वनि का अवांछित उच्च स्तर है, यानी कि उच्च स्तर को क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं शोर, यानी कि नॉइस। सी ऑप्शन इसमें राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में मारा गांव जगमग गांव योजना खालिस्तान यानी कि डैश में शुरू की गई थी, यानी कि कब शुरू की गई थी? ये की गई थी 2015 में। तो डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, बालक अमूर्त विचारों, संकेतों, भाषा और तर्क का प्रयोग करके विषयों को समझने और प्रतिनिधित्व करने में सक्षम होता है, वह संज्ञानात्मक विकास का क्या कहलाता है? यानी कि डैश कहलाता है। तो उसको क्या बोलते हैं? सांकेतिक चरण, यानी कि संकेत से सीखना। तो इसमें ए ऑप्शन अपना राइट होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, यह अध्ययन को मजबूत और प्रोत्साहित करता है और अध्येता को उनकी उपलब्धियों या शक्तियों और सुधार की आवश्यकता वाले क्षेत्रों की पहचान होने देता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? परावर्तन, यानी कि रिफ्लेक्शन। डी ऑप्शन इसमें राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number eleven. Question number eleven है, हरियाणा सरकार ने निम्नलिखित में से किसे उद्योग एवं रोजगार का वर्ष घोषित किया है? तो किस कब कौन से साल को किया है? 2013 को। तो इसमें बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। Question number twelve, question number twelve देखिए यहाँ पे, चंडीगढ़ का मास्टर प्लान मानव शरीर के अनुरूप है और निम्नलिखित में से, से किसे इसका हृदय कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिटी सेंटर। बी ऑप्शन इसमें राइट है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आरंभिक बचपन के विकास में डैश यानी कि खालिस्तान जैसे पहलू शामिल है। तो इसमें क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले है यहाँ पे देखभाल, तो ये बिल्कुल सही है, यानी कि आरंभिक बचपन के विकास में जो है देखभाल जो है पहलू होता है। साथ ही साथ जो शिक्षा होती है ये दोनों चीज़ जो है ज़रूरी हैं, ये पहलू हैं। तो इसमें डी ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा, ए और बी जो है बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक ब्लॉक एक उत्पाद को हरियाणा के डैश यानी कि खालिस्तान योजना द्वारा प्रोत्साहित किया जाता है। तो इस योजना का क्या नाम है, पदम। तो इसमें ए ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा, पदम। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, एक छपछपाती लाल बत्ती दर्शाती है, तो ये किसको दर्शाती है, रुको, यानी कि ये जो है बी वाला ऑप्शन नहीं आएगा इसमें, देखो और सावधानी पूर्वक बढ़ो। यहाँ पे आप कह सकते हैं रुको और उसके बाद अच्छे से देख के चलो। तो इसमें जो है रेड लाइट जो है रुकने का जो प्रतीक है यहाँ पे फिफ्टीन में जो है ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विद्यालय में ड्रॉप आउट निम्नलिखित में से कौन से कदम करके जो है कदम कम करने के लिए लागू होते हैं। तो इसमें यहाँ पे राइट देखिए पहला है सुन जो है पहला देखिए सुनिश्चित करना कि स्कूल नियमित रूप से चलता है और शिक्षक उपस्थित होते हैं और पढ़ाते हैं, तो ये पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है चिंताओं को साझा करने के लिए नियमित रूप से अभिभावक शिक्षक बैठक आयोजित करना, ये भी सही है। स्कूल में बच्चों के अनुकूल माहौल सुनिश्चित करना और किसी भी प्रकार के भेदभाव को रोकना, तो ये बिल्कुल सही हो जाएंगे। इसमें सारे ऑप्शन राइट हैं, तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, वनाच्छादित क्षेत्रों का गैर वन क्षेत्रों में परिवर्तन कहलाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, वनों की कटाई। ए ऑप्शन इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर एटीन, स्व मूल्यांकन डैश के माध्यम से किया जाता है, यानी कि खाली स्थान आपको भरना है। तो यहाँ पे देखिए स्व जो मूल्यांकन है किसके माध्यम से जो किया जाता है, तो इसमें पहला है प्रश्न पूछना, ये बिल्कुल सही है। जांच सूची यही भी सही है। देने की, यानी कि इसमें सारे ऑप्शन जो हैं सही हैं, जिससे जो है स्व मूल्यांकन किया जाता है, तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उक्त सभी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यह भारत में खेलों के लिए एक अलग कॉलेज बनाने वाला उच्च शिक्षा का पहला संस्थान है, तो कौन सा है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय। तो इसमें जो बी ऑप्शन है बिल्कुल राइट है, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty. Question number twenty है, तैयारी परक कक्षा में सीखना प्राथमिक रूप से निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता को विकसित करने पर ध्यान देने के साथ साथ खेल आधारित अध्ययन पर आधारित है। तो कौन देखिए, पहला है संज्ञानात्मक, बिल्कुल सही है। दूसरा है मनोप्रेरक, ये भी सही है। तीसरा है भाव विषयक, यानी कि इसमें सारे ऑप्शन राइट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो अपना डी ऑप्शन है बिल्कुल क्या होगा, सही, क्योंकि जो सभी ऑप्शन है उक्त जो सभी हैं ये बिल्कुल क्या है, जरूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ग्रामीण क्षेत्रों के व्यक्तियों या समुदायों के लिए भारत सरकार पुरस्कार जिन्होंने वन्य जीवों की रक्षा में असाधारण साहस और समर्पण दिखाया है वह है। तो उसमें जो है उसका क्या नाम है, यहाँ पे है अमृता देवी बिश्नोई, यानी कि वन्य जीव अभ्या जो है संरक्षण पुरस्कार जो इनको मिला है। इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा बालकों में कुपोषण का एक संकेतक नहीं है? तो इसमें कौन सा नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बालक का वजन बढ़ना। ये जो है कुपोषण का जो है संकेत नहीं होता वजन, बाकी जो है सभी कुपोषण के जो हैं संकेत हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, यदि यह चालू मिले तो इंजन को जो है तुरंत बंद कर दें क्योंकि इसके परिणाम से इंजन जो है इंजन जो है बंद पड़ सकता है। तो इसमें यहाँ पे राइट क्या हो जाएगा, जो है तेल दाब लैंप। यदि यह चालू मिले तो इंजन को तुरंत बंद कर दें क्योंकि इसके परिणाम से इंजन जो है बंद पड़ सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, तेल दाब लैंप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जीव जो है जैव निम्नी निम्नीकरणीय अपशिष्ट निम्न में से किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो इसमें यहाँ पे देखिए पहला है कपास मिलों के द्वारा, कागज मिलों के द्वारा, खाद्य प्रसंस्करण इकाइयाँ। तो इसमें सभी ऑप्शन राइट हो जाएंगे, तो इसमें जो डी ऑप्शन है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, राज्य के उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए हरियाणा सरकार का सर्वोच्च पुरस्कार है। तो सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है, भीम पुरस्कार। तो इसमें ट्वेंटी फाइव में सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी योजना हरियाणा सरकार द्वारा परिवार नियोजन के समापन के तरीके और जनसंख्या वृद्धि नियंत्रण के उपायों को शुरू करने के लिए अपनाई गई? तो कौन सी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे देवी रूपक योजना, बी ऑप्शन इसमें राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये जो है सिंबल आपने जरूर देखा होगा, बहुत सारी जगह पे आपने जरूर देखा होगा। इसका मतलब क्या होता है कि जो पहले डबल रोड था आगे जाके जो है सिंगल हो जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे इसमें बताया कि ये जो है चिन्ह किसको दर्शाता है, तो ये दर्शाता है दोहरा वाहक मार्ग समाप्ति, यानी कि जो डबल लाइन थी वो खत्म हो चुकी है, अब वहाँ से जो है डबल लाइन से जो है अब सिंगल लाइन में जो कन्वर्ट हो गया है, यानी कि पहले डबल लाइन थी, बीच में डिवाइडर था, अब वो सिंगल हो चुका है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट है, जलकुंभी दुनिया का सबसे समस्याग्रस्त जलीय खरपतवार है जिसे अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो इसका अन्य नाम क्या है, बंगाल का आतंक, बी ऑप्शन इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, मौखिक ध्वनियों को पहचानने और अक्षरों और शब्दों को संबंध जो है संबंधित कर पाना सीखने में समस्या के कारण पढ़ने में समस्या से यह संबंधित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसको बोलते हैं डिसलेक्सिया। तो ट्वेंटी नाइन में ए ऑप्शन राइट होगा, यानी कि मौखिक ध्वनियों को पहचानने और अक्षरों और शब्दों को संबंधित कर पाने सीखने में समस्या के कारण पढ़ने में जो है समस्या जो है संबंधित होती है डिसलेक्सिया।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, हरियाणा सरकार ने डैश यानी कि खालिस्तान योजना शुरू की है। एक योजना जो गौशालाओं को चारा आपूर्ति करने वाले और उगाने वाले कृषकों को दस हजार रुपये प्रति एकड़ की जो है वित्तीय सहायता देती है। तो इसमें यहाँ पे जो है उसका क्या नाम है, तो उस योजना का नाम है चारा बिजाई योजना। तो थर्टी में जो है ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यह सावधानी और दृष्टिकोण को कमजोर करता है और अंतर्दृष्टि और शुरुआत करने की शक्ति को क्षीण करता है। तो कौन करता है? थकान। तो इसमें थर्टी वन में जो है ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, देश में औसत धान उत्पादन के मामले में हरियाणा डैश के बाद दूसरे स्थान पे है। यानी कि देश में जो है औसत धान उत्पादन के मामले में हरियाणा जो है दूसरे स्थान पे किसके बाद है? तो पहले नंबर पे आता है यहाँ पे पंजाब। तो इसमें थर्टी टू में जो है सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप जो मुझे comment में आंसर देंगे, अपना जो इंडिया है यानी कि भारत में कुल जो है कितने स्टेट्स हैं और कितने यूटी हैं, ठीक है, भारत में कितने स्टेट और कितने यूटी हैं जरूर comment सेक्शन में बताएं। एक नॉर्मल सा क्वेश्चन आपको पता होगा। राज्य कितने हैं और केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो उसको लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं जल्दी प्रोवाइड करवाऊंगा आपको। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सी झील हरियाणा के गुरुग्राम जिले में स्थित है? तो ये सभी को पता है जो बड़खल झील है ये हरियाणा के जो है गुरुग्राम में स्थित है। आपको पता होगा जो रोहतक में भी एक झील है, कौन सी झील है जरूर comment सेक्शन में बताएं क्वेश्चन नंबर डाल के, यानी कि आप सॉरी क्वेश्चन डाल के कि जो है किस क्वेश्चन का आप आंसर दे रहे हैं, यानी कि रोहतक में कौन सी झील है जरूर comment सेक्शन में बताएं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, डैश बत्ती वाहनों को सड़क को खाली करने का समय देती है, तो कौन सी? ये होती है पीली बत्ती। तो थर्टी फोर में सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, हरियाणा सरकार द्वारा महिला एवं किशोरी सम्मान योजना के अंतर्गत डैश वितरित किया जाता है, यानी कि क्या वितरित किया जाता है? तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सैनिटरी नैपकिन। तो इसमें थर्टी फाइव में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, द्विभाषी शिक्षा का संदर्भ है कि अनुदेशों की माध्यमों के रूप में दो भाषाओं के प्रयोग से निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में एक द्वितीय भाषा में व्यापक योग्यताएं विकसित करने में विद्यार्थियों को सक्षम बनाता है। तो इसमें यहाँ पे क्या जाएगा, देखिए पहला है श्रवण यानी कि सुनना, पढ़ना, लिखना, बोलना, यानी कि सारे ऑप्शन इसमें राइट है। तो इसमें जो है राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन डी, उक्त सभी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, पाठ्यक्रम की योजना बनाते समय और संगठित करते समय निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का अनुसरण किया जाना चाहिए? तो इसमें देखिए पहला है यह अध्येता केंद्रित होना चाहिए, बिल्कुल सही है। आयु विशिष्ट होना चाहिए, ये भी सही है। इसे परंपराओं और आधुनिकता के बीच जो है संतुलन बनाना चाहिए। तो इसमें सारे ऑप्शन राइट हो जाएंगे। थर्टी सेवन में जो है यहाँ पे डी ऑप्शन राइट है, उक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए भारत सरकार ने किस वर्ष में पर्यावरण यानी कि संरक्षण अधिनियम पारित किया? तो ये कब किया था? उन्नीस सौ छियासी में। तो थर्ड जो थर्टी एट है इसका सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हरियाणा पंचायत राज अधिनियम के अनुसार ग्राम सभा निम्नलिखित में से किस तिथि को आयोजित होनी चाहिए? तो ये कब होनी चाहिए? तेरह अप्रैल को। थर्टी नाइन में डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हरियाणा सरकार के मनोहर ज्योति योजना के अंतर्गत प्रत्येक परिवार को डैश यानी कि खालिस्तान वोट सौर प्रणाली दी गई है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डेढ़ सौ, यानी कि इसमें जो है डी ऑप्शन राइट हो जाएगा एक सौ पचास। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, विद्यालय पूर्व शिक्षा यानी कि तीन से लेकर छह वर्ष के बालक हेतु नीति अनुसार उपयुक्त शिष्य जो है शिक्षक बालक अनुपात है। तो शिक्षक बालक अनुपात क्या है? एक रेशियो बीस, यानी कि फोर्टी वन में वन जो ऑप्शन है राइट हो जाएगा, यानी कि एक अध्यापक बीस स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, हाल ही में केंद्र सरकार कैबिनेट ने प्रधानमंत्री पोषण योजना को अनुमोदित किया जो मौजूदा योजना डैश को जो है प्रतिस्थापित करेगी, यानी कि यहाँ पे योजना का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोपहर भोजन, डी ऑप्शन जो इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, इस मॉडल में मौजूदा संस्कृति के मूल्यों के विश्लेषण से शैक्षणिक लक्ष्य निकाले जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे जो है गुडलैड का मॉडल, यानी कि जो गुडलैड है इसका जो है मॉडल, इसका जो है फर्स्ट ऑप्शन अपना राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, गैर पारंपरिक स्रोतों के माध्यम से ऊर्जा विकसित करने हेतु नोडल अभिकरण है। तो कौन सा है? इसको बोलते हैं यहाँ पे H A R E D, H A R E D A. तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा अध्ययन के लिए मूल्यांकन की एक मुख्य विशेषता नहीं है? तो इनमें से कौन सी नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माता पिता को मूल्यांकन में शामिल करना। ये जो है अध्ययन मूल्यांकन की जो है मुख्य विशेषता नहीं है, डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, इस योजना के अंतर्गत हरियाणा राज्य के ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में किराना दुकानों की एक श्रृंखला शुरू की जाएगी। ये दुकानें वहनीय मूल्यों पर बेहतरीन गुणवत्ता के आवश्यक और दैनिक उपभोग के उत्पाद वितरित करेगी। तो 46 में जो राइट आंसर क्या जाएगा? हर हित स्टोर, इसका जो नाम होगा ये क्या होगा? हर हित स्टोर। 46 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 47, 47 है निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक यौगिक पहले कपड़ों के ड्राई क्लीनिंग के लिए विलायक के रूप में प्रयोग किया जाता था, जो भूजल को दूषित करता है और एक संदिग्ध कार्सिनोजन भी है, कार्सिनोजन भी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? टेट्राक्लोरोएथिन। तो 47 में डी ऑप्शन राइट है।
क्वेश्चन नंबर 48, रोहतक की इस मॉडल ने वर्ष 2017 में मिस वर्ल्ड का जो है खिताब जीता, तो उसका नाम क्या है यहाँ पे जो है मानुषी छिल्लर, यानी कि रोहतक की जो मॉडल है मानुषी छिल्लर ने 2017 में मिस वर्ल्ड का जो है खिताब जीता था। बी ऑप्शन इसमें राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किस जहरीले रसायन के रिसाव से संबंधित थी? तो ये किससे संबंधित थी? मिथाइल जो है आइसोसाइनेट, मिथाइल आइसोसाइनेट। तो इसमें 49 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 50, हरियाणा का यह जिला किसी भी बारहमासी नदी से रहित है, कौन सा जिला है यहाँ पे? पंचकूला। तो इसमें जो है सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51, प्लासी का युद्ध हुआ था, तो प्लासी का युद्ध कहाँ पे जो है कब हुआ था? ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। तो 51 में जो है ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, जो प्लासी का जो युद्ध है ये सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। इसी के आंसर जो है comment देंगे, comment में जो आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे। क्वेश्चन है पानीपत की जो प्रथम लड़ाई है वो कब हुई थी? पानीपत की आपको बतानी है, पानीपत की जो फर्स्ट लड़ाई थी वो कब हुई थी, comment सेक्शन में बताएं ताकि मुझे पता चले आपने वीडियो को ध्यान से देखा है और आपको कितनी नॉलेज है। नॉर्मल सा क्वेश्चन है, आप सभी को आता भी होगा। क्वेश्चन नंबर 52 है, चिनूक स्थानीय पवन है जो पाई जाती है, तो कहाँ पे पाई जाती है? ये पाई जाती है यूएसए में। 52 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे यूएसए। क्वेश्चन नंबर 53, इस संविधान संशोधन के माध्यम से उन्नीस सौ पिचासी में दल बदल विरोधी अधिनियम लागू हुआ, तो कौन सा था? बावनवा। इसमें जो है 53 में ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, बावनवा जो है संशोधन। क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से कौन सा हर्षवर्धन द्वारा नहीं लिखा गया? कौन सा नहीं लिखा गया? हर्षचरित। बाकी जो है हर्षवर्धन के द्वारा लिखित है जो है नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका। ये जो है हर्ष जो दर्शचरित है ये हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखा गया। क्वेश्चन नंबर 55, गांधी जी ने गांधी जी डैश में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बेलगावी, बेलगावी। इसमें ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 56, पुर्तगाल की राजधानी है, तो पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन। बी ऑप्शन राइट है इसमें। क्वेश्चन नंबर 57, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद को किसी भी राज्य में विधान परिषद बनाने की जो शक्ति प्राप्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 169, यानी कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है 169, इसके तहत जो है संसद को किसी भी राज्य में जो है विधान परिषद बनाने की जो है शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58, फिफ्टी एट है, तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? तो किसके द्वारा बनवाया गया था? ये था यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज राज राजा चोल वन के द्वारा, राज राजा चोल वन के द्वारा। तो 58 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 59, उस भाषा की पहचान करें जो संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है। तो इसमें से जो है कौन सी आधिकारिक भाषा नहीं है? डच। तो इसमें जो है 59 में सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 60, भारत के राष्ट्रपति के पास संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल घोषित करने की शक्ति है? तो कौन सा अनुच्छेद है वो? अनुच्छेद 360। तो इसमें 60 में जो है डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 61, उस देश की पहचान करें जो आसियान के संस्थापक सदस्य नहीं है। तो कौन सा नहीं है? ये है कंबोडिया। 61 जो है इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 62, कबीर इसके सबसे महत्वपूर्ण शिष्यों में से एक थे। तो किसके थे? रामानंद, यानी कि कबीर इनके जो है सबसे महत्वपूर्ण शिष्यों में से एक थे। नेक्स्ट है question number 63। Question number 63 देखिए यहाँ पे, मंडोवी नदी जल विवाद निम्न में से किन राज्यों के बीच में है? तो कौन कौन से राज्यों के बीच में है? गोवा और कर्नाटक। तो इसमें जो है बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, गोवा और कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर 64, भूमध्य रेखा पर पृथ्वी के घूमने की औसत गति है। तो पृथ्वी की जो घूमने की गति है ये 1670 किलोमीटर पर आवर, यानी कि एक घंटे में 1670 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 67, कांग्रेस का वह अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य को जो है पूर्ण स्वराज को जो है लक्ष्य के रूप में घोषित किया था, वहाँ आयोजित किया गया था। सॉरी, कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था लाहौर में। तो 65 जो है इसमें बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 66, नयनकारा प्रणाली निम्न में से किसके प्रशासन की विशेषता थी? तो ये किसकी थी? ये थी विजयनगर शासकों की। इसमें जो विजयनगर शासक जो हैं इनकी जो है ये विशेषता थी। क्वेश्चन नंबर 67, भारत का पूर्वी सिरा है। तो भारत का जो है पूर्वी सिरा कहाँ ये क्या है जो है लोहित। इसमें जो है डी ऑप्शन राइट हो जाएगा 67 में। क्वेश्चन नंबर 68, संविधान सभा का अंतिम स्तर आयोजित किया गया था। तो कब आयोजित किया गया था? तो इसमें जो है राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे 24 जनवरी 1950 को। 68 में सी ऑप्शन राइट होगा, 24 जनवरी 1950। क्वेश्चन नंबर 69, भारतीय संविधान में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद के तहत एक मौलिक अधिकार है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19। 69 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 70, वह देश जिसे लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहा जाता है। तो ये सभी को पता है, नॉर्मल सा क्वेश्चन आपने बचपन से पढ़ते आ रहे हो इसको। नॉर्वे को क्या बोलते हैं? मिड जो है लैंड ऑफ मिडनाइट सन। 70 में जो है सी ऑप्शन राइट है।
क्वेश्चन नंबर 71, पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगे इस परत द्वारा वापस पृथ्वी पर जो है परावर्तित होती हैं, तो उस परत का क्या नाम जो है? थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर। 71 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 72, देश और उनकी राष्ट्रीय विद-, विदा विधायिकाओं की जोड़ी दी गई है, यही जो है सही सुमेलित युग्म की जो है पहचान कीजिए। तो इसमें जो है सही सुमेलित क्या है, इसमें राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी बुंडेस्टाग, बाकी जो है क्या है रोंग। तो 72 में सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 73, नाटो की स्थापना कब की गई थी? तो नाटो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में। डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 74, किसी द्रव या गैस के एक भाग से दूसरे भाग में कणों के संचलन द्वारा ऊष्मा के संचरण को कहते हैं, तो उसका उसको क्या बोलते हैं? संवहन। तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जिसको बोलते हैं कन्वेक्शन। डी ऑप्शन राइट होगा 74 में। Question number 75, BRICS B R I C S निम्नलिखित में से पांच देशों का एक संघ है, यानी कि इसमें जो है किन किन देशों का जो है समूह है, ये है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। इसको जो है यहाँ पे जो है अगर आप देखेंगे बी से ब्राजील, आर से रूस, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से जो है साउथ अफ्रीका। 75 में जो है डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 76, बिना द्रव अवस्था के ठोस अवस्था में जाने वाली जलवाष्प जो है जलवाष्प कहलाती है, यानी कि द्रव अवस्था के जो है ठोस अवस्था में जाने वाली जो जलवाष्प क्या कहलाती है, तो उसको बोलते हैं यहाँ पे उच्च बनाने की प्रक्रिया, यानी कि सब्लिमेशन, उसको बोलते हैं सब्लिमेशन। तो 76 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 77, 2 सितंबर 1946 को बनी भारत की अंतरिम सरकार में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, तो क्या थे उनकी जो क्या पोस्ट थी, वो थे कानून मंत्री। 77 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 78, भारत का प्रसिद्ध परसे जो है प्रक्षेपास्त्र परीक्षण स्थल है, तो इसमें जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे व्हीलर द्वीप। तो इसमें डी ऑप्शन राइट जो है डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 79, राज्यसभा का पहली बार गठन किया गया था, तो कब किया गया था? 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन, बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 80, महाराष्ट्र में प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है? औरंगाबाद में। तो 80 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 81, लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 सितंबर को। डी ऑप्शन इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर 82, 82 है, विजयनगर साम्राज्य के शासक कृष्णदेव राय निम्न में से किस वंश से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? जो है तुलु, तुलु। इसमें जो है यहाँ पे डी ऑप्शन राइट हो जाएगा 82 में।
Question number 83, question number 83 देखिए यहाँ पे, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? तो स्थित है यहाँ पे तुंगभद्रा नदी के तट पर। तो 83 में जो है ये ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 84, निम्न में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? तो किसको बोलते हैं? अमीर खुसरो को, भारत का तोता। 84 में C option right. Question number 85, Mumbai और नासिक को जोड़ने वाला घाट कहलाता है, तो उसका क्या नाम है यहाँ पे? थाल घाट, उसको बोलते हैं थाल घाट। तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86, माउंटबेटन योजना को यह भी कहा जाता था, तो इसका दूसरा नाम क्या था? जून योजना। 86 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 87, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को किसके द्वारा संविधान की राजनीतिक कुंडली के रूप में वर्णित किया गया था? तो इसको जो है राइट आंसर किया जाएगा यहाँ पे के एम मुंशी। तो इसमें 87 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 88, देश में कॉफी उत्पादन में अग्रणीय राज्य है, तो कौन सा जो है राज्य अग्रणीय सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है कहाँ पे होता है? कर्नाटक में। 88 में सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 89, 89 है, मौर्य के प्रांतीय सरकार में 10 गांवों के अधिकारी को कहा जाता था, तो क्या बोलते थे उसको? गोप। 89 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 90, सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? ठीक है, यहाँ पे देखिए सतलुज जो नदी है, सॉरी सतलज है, सॉरी सतलज जो नदी है ये कहाँ से निकलती है? तो इस एटी नाइन जो है 90 का जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? राकस झील से। ये जो है सतलज नदी है, सतलज, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे आप स्पेलिंग भी देख सकते हैं, सुतलज, सॉरी सुतलज जो है यहाँ पे शायद मिसप्रिंट हो रहा है हिंदी में, सो शायद यहाँ पे जो है मिसप्रिंट है, इंग्लिश में यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। सुतलज जो नदी है कहाँ से निकलती है? तो इसका जो है 90 में राइट आंसर हो जाएगा राकस झील से। 90 में सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 91, वह शहर जिसे दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, तो वो कौन सा शहर है? कोयम्बटूर। तो इसमें जो है डी ऑप्शन राइट होगा 91 में। क्वेश्चन नंबर 92, संपत्ति का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद के तहत कानूनी अधिकार है? तो अनुच्छेद 300 ए। 92 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 93, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर 1945, बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 94, साहित्यिक कृति जो है मृच्छ मृच्छकटिका किसके द्वारा रचित थी? तो ये जो है किसके द्वारा रचित थी? शूद्रक के द्वारा, शूद्रक, डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 95, भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, तो कौन है? माजुली। माजुली जो है भारत का सबसे बड़ा जो है नदी द्वीप है। 95 में ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 96, संस्कृत का प्रथम विश्वकोश है, तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा यहाँ पे? मान सोलास, मान सोलास। तो इसमें जो है 96 में बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 97, निम्नलिखित विकल्पों में से एक का गलत मिलान किया गया है, गलत मिलान की पहचान कीजिए। तो इसमें जो नरोरा है ये मध्य प्रदेश से जो इसका रिलेशन जो है नहीं है, यानी कि इसका जो संबंध नहीं है। 97 में जो है ये ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 98, शिवाजी की मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान कहा जाता था, उसमें ए वह व्यक्ति जो विदेशी मामलों को प्रभारी था कहा जाता था, तो उसको क्या बोलते थे? सुमंत। 898 में जो है ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 99, 99 है, मेंटल के बारे में जो है गलत कथन की पहचान कीजिए। तो इसमें आपको बताना है यहाँ पे एक गलत जो कथन है ये जो है मेंटल का जो है बाहरी परत मेसो, मेसोस्फीयर के रूप में जो है जानी जाती है। तो 99 में जो है डी ऑप्शन राइट है। Question number 100, question number 100 देखिए यहाँ पे भारतीय पुनर्जागरण के जनक हैं, तो कौन है? राजा राम मोहन राय। 100 में जो है बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मैंने आपसे वीडियो के बीच में जो है दो क्वेश्चनों के आंसर पूछे हैं, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो आपको पता होगा उन क्वेश्चन के आंसर जो आप मुझे जरूर comment सेक्शन में बताएंगे। जब भी क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो क्वेश्चन जरूर लिखें और उसके आगे उसका आंसर लिखें, फिर मैं आपको बताऊंगा comment में आपका आंसर जो है राइट है। यदि आपको और भी सॉल्व क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.